दोस्तों, होली आने वाली है। इसी बीच अगर खास होली के दिन शाम के वक्त गाय को रोटी में लपेटकर ये चीज खिलाने पर आपकी सात पीढ़ियां राज करेंगी। उपाय है सरल। दोस्तों, 2019 में 21 तारीख को होली मनाई जाएगी। इसी बीच आपको ये उपाय शाम के वक्त ही करना है। आपको बता दें, सनातन परंपरा में गाय गंगा और गायत्री का बहुत ज्यादा धार्मिक महत्व है। मान्यता है कि गौमाता के शरीर पर 33 कोटि देवी देवताओं का वास एक साथ होता है। गौ माता की सेवा एवं पूजा करने वाले जातक पर सभी देवी देवताओं की कृपा बरसती है। गौ सेवा से न सिर्फ एक जन्म के बल्कि पूर्व जन्म के दोष भी दूर हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं उपाय के बारे में, जिससे हर व्यक्ति बड़ी तेजी से धनवान बन जाता है। दोस्तों, ज्योतिष विधा में गाय से जुड़े कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से तमाम विपदाओं को गौ माता हर लेती है। आपको बता दें, खास होली वाले दिन यानी होली खत्म होने के शाम के वक्त पांच ताजी बनी हुई रोटी पर थोड़ी सी मिठाई, मिठाई कोई भी चलेगी, एक हरी इलायची, एक दो साबुत लौंग और उस पर थोड़ी सी हरी घास डालकर इन सारी चीजों को गाय माता को खिला दें। फिर उसके बाद अपने हाथों से गाय माता को पानी पिला दें और उनके चरणों को छू लें। याद रहे, होली खत्म होने के शाम के वक्त ही तुरंत आपको ये काम करना है। ऐसा करने से सारे देवी देवताओं का आशीर्वाद तुरंत प्राप्त होता है। यकीन मानिए, अगर आप कितने भी गरीब व्यक्ति क्यों न हो, आपके ऊपर से सारे दोष हट जाएंगे। आपको कामयाबी जल्द से जल्द हासिल होगी। कर्ज से भी मुक्ति बड़े प्यार से मिलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये काम मैं कर चुका हूं और मुझे इसका लाभ प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों, धन्यवाद।